हेलो फ्रेंड्स, ये मैंने कुर्ती बनाने के लिए बड़े पने का दो मीटर कपड़ा लिया है। तो पहले कपड़े को डबल फोल्ड करके फ्रंट साइड कटिंग कर लेंगे। ये मैंने कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है। तो फ्रंट साइड बटन पट्टी के लिए दो इंच एक्स्ट्रा निशान कर लेंगे और निशान पे स्ट्रेट लाइन कर लेंगे। कटिंग लाइन silai लाइन पहले कर लेंगे। और कुर्ती की लेंथ थर्टी नाइन है, तो दस इंच की फ्रिल कट करके हमें जो भी लेंथ आती है वहाँ निशान करना है। और आर्मोल सिक्स पॉइंट फाइव पर निशान कर लेंगे और कमर की लेंथ फोर्टीन इंच पर निशान कर लेंगे और कमर से चार इंच नीचे हिप की लाइन कर लेंगे। फिर सभी मार्क के ऊपर स्ट्रेट लाइन कर लेंगे। और शोल्डर का निशान कर लेंगे। दो इंच एक्स्ट्रा हमने लिया है, उसी लाइन से हमें नाप लेना है। फिर चेस्ट का निशान कर लेंगे। जो अपना नाप है उसका चौथा भाग लेके चेस्ट का और कमर का निशान करना है और कमर से दो इंच ज़्यादा हिप का निशान करना है। और एक से डेढ़ इंच मैंने फिटिंग के लिए एक्स्ट्रा लिया है और नीचे दामन नौ इंच पर निशान किया है। फिर सभी लाइनों को मिला देंगे और ये हम स्केल से हिप का शेप दे देंगे। हिप का शेप देके आर्मोल का राउंड शेप दे देंगे और फिर फ्रंट साइड को कट कर लेंगे। और ये कपड़े में से हम बैक साइड निकालेंगे। तो कपड़े को अलग कर लेंगे। कपड़े को अलग करके बैक साइड निकालने के लिए उसकी घड़ी कर लेंगे।
फिर उसके ऊपर फ्रंट साइड को सेट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़ा जो हमने दो इंच का लिया था वो ऊपर की साइड मोड़ लेंगे और उसको कट कर लेंगे और आधे इंच पर कंधी डाउन कर लेंगे और front side armhole round shape दे देंगे। फिर स्लीव कटिंग कर लेंगे। तो कपड़े की गड़ी आर्महोल के हिसाब से करेंगे। हमारा जितना आर्महोल है उससे दो इंच ज़्यादा रख के गड़ी कर लेंगे। पहले कटिंग लाइन silai लाइन कर लेंगे। तो स्लीव की लेंथ बारह इंच पर निशान कर लेंगे और राउंड शेप देने के लिए दो से ढाई इंच पर निशान करके स्ट्रेट लाइन कर लेंगे। मोड़ी पाँच इंच पर निशान कर लेंगे और एक इंच एक्स्ट्रा silai के लिए और सभी निशानों को मिलाकर स्लीव का शेप दे देंगे। तो स्लीव को स्टिच करते टाइम दो इंच पट्टी एक्स्ट्रा रख के स्लीव की थोड़ी लेंथ बढ़ा देंगे फ्रेंड्स। स्लीव को कट कर लेंगे और स्लीव की फ्रंट साइड का शेप दे देंगे। शेप दे के मिडल कट लगा देंगे और फिर ये हम फ्रिल निकाल लेंगे। फ्रिल निकालने के लिए चार डबल कपड़ा हमने लिया है। जो नीचे दस इंच हमने कट किया था तो दस इंच की फ्रिल निकालेंगे और एक इंच एक्स्ट्रा ले ग्यारह इंच पर निशान कर लेंगे। और ये फ्रिल की कटिंग घेर के हिसाब से नहीं करनी है, बल्कि घेर से डबल चौड़ाई लेनी है, तो ही अच्छे से हम प्लेटें ले सकेंगे। और फिर कट कर लेंगे। ये हमने आगे पीछे दोनों साइड की दोनों फ्रिल निकाल ली। तो चलो कुर्ती को स्टिच कर लेते हैं। तो पहले बटन पट्टी को मोड़ देंगे। बटन पट्टी को मोड़ के किनारी पर silai लगा देंगे। दोनों साइड की पट्टी को ऐसे ही फिनिशिंग के साथ मोड़ देंगे।
दोनों साइड की पट्टी हमने मोड़ ली और नेक की कटिंग कर लेंगे। तो हमें स्टैंड पट्टी रखनी है, तो दो से सवा दो इंच का निशान करके राउंड शेप दे देंगे और राउंड शेप में कट कर लेंगे और बैक साइड पर भी कटिंग कर लेंगे। तो बैक साइड का नेक ज़्यादा कट नहीं करना है, आधे इंच की दूरी से निशान कर लेंगे और थोड़ा सा शेप दे देंगे और शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। इसी तरह दोनों कंधी को स्टिच कर लेंगे। और ये हमने दोनों कंधी को जॉइंट करके शोल्डर रेडी कर लिया है। फिर स्लीव को रेडी करेंगे और ये हमने पाँच इंच की पट्टी निकाल ली है, तो डबल फोल्ड करके दो इंच एक्स्ट्रा हो जाएगा, तो हमारी स्लीव की लेंथ दो इंच बढ़ जाएगी। और पट्टी को सीधा रख के उसके ऊपर स्लीव को भी सीधा ही रखना है और दोनों को स्टिच कर लेंगे और ऊपर की साइड पट्टी को मोड़ देंगे और दोनों स्लीव की पट्टी को ऐसे ही ऊपर की साइड मोड़ लेंगे। तो ये हमने स्लीव को रेडी कर लिया है। तो स्लीव को अटैच कर लेंगे। तो इसी तरह दोनों स्लीव को खींचते हुए आर्महोल के साथ अटैच कर लेंगे।
तो ये हमने स्लीव को अटैच कर लिया है और फिर साइड फिटिंग कर लेंगे। साइड फिटिंग जो अपना नाप है उसी के हिसाब से करेंगे। तो पहले मैंने ये ड्रॉ कर लिया है, नाप के हिसाब से ड्रॉ कर लेंगे और silai से silai को मिला के फिटिंग करेंगे। तो इसी तरह फिनिशिंग के साथ हम दोनों साइड की फिटिंग कर लेंगे। तो ये टॉप की फिटिंग कर ली है हमने और दोनों फ्रिल को जोड़ के इसी तरह राउंड में फ्रिल लगा लेंगे। तो ऐसे ही थोड़ी बड़ी साइड की प्लेटें डालनी है फ्रेंड्स हमें, तो फिनिशिंग अच्छा आएगा। ऐसे ही राउंड शेप में प्लेटें दे देंगे। तो पहले फ्रिल के दोनों कपड़ों को जोड़ लेंगे और दोनों कपड़े को जोड़ के तीन साइड ऐसे ही पट्टी मोड़ लेंगे। ये दोनों साइड थोड़ी बड़ी पट्टी रखेंगे और नीचे घेर में एक छोटी सी बारीक पट्टी लगाएंगे। तो ऐसे ही घेर की एकदम बारीक पट्टी लगाएंगे और फिर पट्टी लगा के फ्रिल को अटैच कर लेंगे। और इसी तरह टॉप को नीचे और फ्रिल के कपड़े को ऊपर रखना है और ऐसे ही प्लेटें देते हुए फ्रिल को अटैच कर लेंगे। सभी प्लेटों को एक जैसा ही रखना है फ्रेंड्स।
तो इसी तरह पूरे घेर में फ्रिल को रेडी कर लेंगे और फिर नेक में स्टैंड पट्टी लगा लेंगे। तो स्टैंड पट्टी को पहले ही रेडी कर लिया है हमने। तो आपको स्टैंड पट्टी का वीडियो देखना है तो मैं स्टैंड पट्टी का वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो इसी तरह स्टैंड पट्टी को अटैच कर लेंगे। टॉप को उल्टा रख के स्टैंड पट्टी अटैच करनी है। इसी तरह खींचते हुए स्टैंड पट्टी को अटैच कर लेंगे और फिर ऊपर की तरफ मोड़ देंगे और इसी तरह silai को नाखून की मदद से बिठा लेंगे और फिनिशिंग के साथ स्टैंड पट्टी को स्टिच कर लेंगे। और ये हमने स्टैंड पट्टी को अटैच कर लिया है।
और कुर्ती में पॉकेट को लगा लेंगे। तो पॉकेट की लेंथ कितनी रखी है, छः इंच चौड़ाई और सात से आठ इंच लंबाई रखी है हमने। तो कमर कमर के हिसाब से लगाना है हमें पॉकेट। कमर चौड़ा है तो दो इंच नीचे सोलह पे निशान कर लेंगे। दोनों तरफ सोलह इंच पे निशान करके स्ट्रेट लाइन कर लेंगे ताकि हमारे पॉकेट अच्छे से बराबर बैठे स्ट्रेट। ऐसे ही दोनों साइड पॉकेट अटैच कर लेंगे। दोनों पॉकेट को ऐसे ही silai लगा लेंगे कॉर्नर पे। तो चलो पॉकेट को रेडी कर लेते हैं। तो हमने आयरन की मदद से तीनों साइड फोल्ड कर लिया है, उसके ऊपर silai लगा लेंगे। दोनों पॉकेट को ऐसे ही फोल्ड करके silai लगा लेंगे। तो कुर्ती के साथ पॉकेट को अटैच कर लेंगे और साइड फिटिंग से एक इंच की दूरी पर करेंगे। जो हमने स्ट्रेट लाइन की है उसके ऊपर रख के silai लगा लेंगे। इसी तरह दोनों पॉकेट को रेडी कर लेंगे और फिर गाज बटन के निशान कर लेंगे। ढाई से तीन इंच की दूरी पर गाज बटन के निशान कर लेंगे।
और यह है कुर्ती का final look. Thanks for watching this video.